हेलो स्टूडेंट्स, ये क्लास डीआरटी फ़र्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फ़र्स्ट पोजिशनिंग। आज का अपना टॉपिक है Dental Radiography, यानी जो दांतों की रेडियोग्राफी होती है वो किस प्रकार से होती है, क्या-क्या प्रोजेक्शन होते हैं, कौन-कौन सी फिल्म में ली जाती है, वो सारी आज अपने पढ़ेंगे। आपने देखा होगा दांतों की फिल्म जब ली जाती है, क्यों ली जाती है, या दांत कोई फ्रैक्चर हो गया है, या अपने टीथ की रूट को देखने के लिए, या कोई उसमें पैथोलॉजी कंडीशन हो रखी है उसको देखने के लिए, ये सारी जांचें करने के लिए क्या है, उसकी स्ट्रक्चर देखने के लिए अपने दांत के यानी टीथ के व्यू लिए जाते हैं। तो इसकी स्टडी आज अपने करेंगे कि किस प्रकार से व्यू लिए जाते हैं, कौन-कौन से व्यू लिए जाते हैं। आप सभी हॉस्पिटल्स में, लैब्स में गए हो, खुद का या किसी रिलेटिव का जब एक्सरे करवाया था आपने इस टाइप की मशीन देखी होगी। ये जो मशीन होती है ये अपने Dental Radiography के लिए होती है। इसमें एक्सपोजर फिक्स रहता है और बिल्कुल लो एक्सपोजर दिया जाता है अपने Dental Radiography के लिए, क्योंकि वहाँ पर डिस्टेंस भी कम होती है, बोनी पार्ट भी कम होता है, इसलिए लो एक्सपोजर में अपना व्यू हो जाता है। तो ये जो मशीन आपको दिखा रखी है ये अपने Dental Radiography की मशीन होती है। देखो अभी अपने Dental Radiography स्टार्ट करते हैं तो इसमें देखो फर्स्ट है Dental Radiography is the most common radiographic examination. Dental Radiography होती है वो एक मोस्ट कॉमन रेडियोग्राफिक एग्जामिनेशन होता है, क्योंकि ये जो मेन मेन केस होते हैं उसी में किए जाते हैं। एक्सरे अपने सभी पार्ट्स के लिए किए जाते हैं, सभी की पोजीशन अलग रहती है। इसमें जो मोस्ट कॉमन दो तीन पोजीशन है वही रहेगी और फैक्टर लगभग अपने सेम रहते हैं। तो ये एग्जामिनेशन है, ये सारे स्पेशल व्यूज़ में होते हैं। Reason of Dental Radiography that are, कि Dental Radiography किस लिए की जाती है वो अपने को बताया हुआ है। Any pathology in teeth and its supporting tissue, teeth में या इनके सपोर्टिंग टिश्यू में कोई भी पैथोलॉजी आ गई है तो उस कंडीशन में अपने Dental Radiography की जाती है।
Any abnormality in teeth and supporting tissue. Teeth में या उसके सपोर्टिंग टिश्यू में कोई भी एबनॉर्मेलिटी आ गई है तो उस कंडीशन में भी अपने Dental Radiography करते हैं। For measure the length of root of teeth. Teeth की जो रूट होती है वो कहाँ तक गई हुई है, उसकी कितनी लेंथ है, वो भी इसके द्वारा मेज़र की जाती है। To detect the salivary calculi and foreign body in salivary gland. जो अपने सलाइवरी ग्लैंड होती है उसमें कोई भी फॉरेन बॉडी आ गई है या कोई कैलकुलाई आ गई है यानी स्टोन आ गया है, तो उस कंडीशन में भी अपने उसको देखने के लिए Dental Radiography करते हैं। To detect the facial injury. Facial injury देखने के लिए अपने ये व्यू किया जाता है। यानी फेशियल इंजरी मतलब फेस में कोई भी इंजरी हुई, उस कंडीशन में अपने दांत में कोई भी फ्रैक्चर आ गया या दांत हिल गया है तो ये व्यू किया जाएगा। To see the soft tissue pattern before the orthognathic surgery. जब ऑर्थोजेनेटिक सर्जरी की जाती है तो उससे पहले सॉफ्ट टिश्यू की स्ट्रक्चर देखने के लिए, यानी सॉफ्ट टिश्यू का पैटर्न देखने के लिए, यानी वो बिल्कुल सही है, किस किस प्रकार से उनका पैटर्न है, कौन से पार्ट में अपने को सर्जरी करनी है, इसलिए सॉफ्ट टिश्यू का पैटर्न देखने के लिए ये व्यू किया जाता है। ये अपने को क्या है, Dental Radiography के मोस्ट कॉमन एग्जांपल्स बताए गए हैं, इंडिकेशंस बताए गए हैं, यानी किस किस टाइम अपने ये Dental Radiography की जाती है। नेक्स्ट अपने बात करते हैं type of Dental Radiography. Dental Radiography कितने टाइप्स की होती है? टू टाइप्स की होती है, एक्सटर्नल रेडियोग्राफी और इंटरनल रेडियोग्राफी। नाम से पता लग रहा है इंटरनल रेडियोग्राफी यानी अंदर के साइड की इमेज लेते हैं, एक्सटर्नल रेडियोग्राफी यानी बाहर की साइड इमेज लेते हैं। अब मैंने आपको बता रखा है कि जब अपने को क्या है एंटीरियर पार्ट की इमेज लेनी है तो अपने फिल्म को कहाँ लगाते हैं, एंटीरियर पार्ट में, क्योंकि जिस पार्ट की इमेज लेनी है वो पार्ट कैसेट के टच में रहना चाहिए। उसी प्रकार जैसे इंटरनल रेडियोग्राफी, अंदर के साइड की रेडियोग्राफी करेंगे तो जो अपनी फिल्म है वो अंदर की साइड रहेगी। एक्सटर्नल रेडियोग्राफी यानी बाहर की साइड की जो रेडियोग्राफी करते हैं अपने डेंटल की, तो अपनी फिल्म क्या है बाहर की साइड रहती है। देखो इसमें आगे Internal radiography, the radiography is done when film is put inside the mouth. अभी आपको बताया था कि यह रेडियोग्राफी की जाती है तब फिल्म क्या होती है, मुंह के अंदर होती है, इनसाइड द माउथ. तब इसको अपने क्या बोलते हैं, internal radiography. There are three projection. जो अपनी इंटरनल रेडियोग्राफी होती है उसके अंदर अपने तीन प्रोजेक्शन होते हैं, यानी इंटरनल रेडियोग्राफी अपने तीन टाइप से की जाती है। बाइट विंग प्रोजेक्शन, नाम से पता चल रहा है बाइट विंग प्रोजेक्शन, यानी अपने को क्या है, फिल्म के बाइट करना, उसी प्रकार से इमेज लिया जाएगा। It is a lateral view of posterior region of jaw. ये जो जॉ का पोस्टीरियर रीजन होता है, यानी जबड़े का पीछे का रीजन होता है, उस रीजन की लेटरल व्यू करने के लिए उपयोग में की जाती है। In this view the radiography appearance are the crown and alveolar crestal bone of premolar and molar. Periapical radiography. Periapical radiography क्या होती है? इट इज़ लेटरल व्यू, ये एक लेटरल व्यू होता है। रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस, इसमें अपने को रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस में क्या दिखाई देता है? Crown root and its surrounding structure are seen. जो अपने क्राउन रूट्स होती है वो अपने को सीन होती है, और इसके पास की जो सराउंडिंग स्ट्रक्चर है वो भी अपने को क्लियरली सीन हो जाती है। नेक्स्ट प्रोजेक्शन आता है अपना ऑक्लूजल रेडियोग्राफी, यानी ऑक्लूजल फिल्म में जो रेडियोग्राफी की जाती है वो। In this radiography occlusal film are used. इस रेडियोग्राफी में अपने ऑक्लूजल फिल्म यूज में ली जाती है। जो आपने सभी ने देखा है कि अपन ने नोज़ का स्कल में जो नोज़ की रूट के लिए व्यू किया था वो भी अपन ने ऑक्लूजल फिल्म पे किया था। जो अपना मोस्ट कॉमन यूज़ किया जाता है वो होता है ऑक्लूजल व्यू। ऑक्लूजल फिल्म पे ही अपने को व्यू दिखाया जाता है।
ये अपनी होगी इंटरनल रेडियोग्राफी। अब अपने बात करते हैं एक्सटर्नल रेडियोग्राफी की। In this radiography the film is put outside the mouth. इस रेडियोग्राफी में जो फिल्म होती है वो माउथ के आउटसाइड में रखी जाती है। इंटरनल में अपन ने फिल्म को इनसाइड रखा था और एक्सटर्नल में फिल्म को बाहर की साइड रखा जाता है। देर आर थ्री प्रोजेक्शन, इसमें भी अपने क्या है, थ्री प्रोजेक्शन होते हैं। डेंटल पेनोरमिक रेडियोग्राफी, सबसे पहले अपने आता है एक्सटर्नल रेडियोग्राफी में dental panoramic radiography. In this view the both jaw image are taken in single film with double exposure. इसमें क्या किया जाता है, एक ही फिल्म में दो बार एक्सपोजर करके और पूरे जबड़े की इमेज ली जाती है। यानी आपने पेनोरमिक देखा होगा, कई बार अपन ने फ़ोन में भी पेनोरमिक का ऑप्शन आता है कैमरे में कि अपने 180 डिग्री पे इमेज ले सकते हैं। यानी जैसे फिल्म जबड़े के लेफ्ट साइड में है तो अपनी एक्सरे ट्यूब क्या है लेफ्ट राइट साइड में होगी, तो जिस प्रकार एक्सपोजर करती जाएगी अपनी जो एक्सरे फिल्म है वो घूमती जाएगी। फिर एक्सरे फिल्म क्या है लेफ्ट साइड में आ जाएगी और x ray tube right side में आ जाएगी। इस प्रकार से पूरी इमेज अपने पेनोरमिक ली जाती है। नेक्स्ट प्रोजेक्शन आता है अपना लेटरल ओब्लिक व्यू। यानी लेटरल ओब्लिक व्यू किस प्रकार लिया जाएगा। In this view clearly visible the larger area of mandible and maxilla. इसमें मैंडिबल और मैक्सिला का जो लार्जर एरिया होता है वो अपने को क्लियरली सीन होता है। ये अपने कौन सा हो गया, लेटरल ओब्लिक व्यू। अपना थर्ड प्रोजेक्शन आता है एक्सटर्नल व्यू में सिफिलोमेट्री। सिफेलोमेट्री क्या होता है, in this technique the facial bone structure film are obtained. इसमें क्या किया जाता है, फेशियल बोन की स्ट्रक्चर फिल्म में ली जाती है। This image are used in orthodontic, orthognathic and implant treatment. इसमें क्या किया जाता है, इस फिल्म का यूज कहाँ किया जाता है कि ऑर्थोडोंटिक, ऑर्थोडोंटिक क्या होता है, जैसे अपने दांतों में चेन वगैरह लगवाते हैं दांतों को अंदर रखवाने के लिए, तो वो क्या कौन सी कहलाती है, ऑर्थोडोंटिक। और ऑर्थोजेनेटिक हो गया। और इम्प्लांट ट्रीटमेंट, अगर कोई भी दांत का इम्प्लांट करना है नए का, पुराने को निकालना है, तो उस कंडीशन में अपने ये इमेज ली जाती है। यहाँ देखो अपने को इमेज में एक Dental Radiography का व्यू दिखाया गया है। इस प्रकार की इमेज अपने Dental Radiography करने के बाद अपने को प्राप्त होती है।
अब अपने एक नया छोटा टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ऑपरेशन थिएटर टेक्निक। ये अपना नया टॉपिक है, इसी में डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेडियोग्राफी यानी पोजिशनिंग का चैप्टर का। तो operation theatre technique, operation theatre की क्या टेक्निक होती है, उसमें कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स काम में लिए जाते हैं, किस प्रकार से काम में लिए जाते हैं, रेडियोग्राफर को क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए, स्टाफ को क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए, किस प्रकार से इमेज ली जाती है, वो सारे अपने पढ़ेंगे यहाँ ऑपरेशन थिएटर टेक्निक में। यहाँ अपने वही बातें देखते हैं जो अपने के लिए आवश्यक होती है, यानी रेडियोग्राफर के लिए जो बातें ज़रूरी होती है उन्हीं बातों की अपने स्टडी करेंगे। देखो, creative graph have to be taken in surgical procedure. It should be ensure that radiograph should be taken quick and good quality. जब अपने क्या है ऑपरेशन थिएटर टेक्निक में कोई भी एक्सरे लेते हैं तो अपने को ये पहले श्योर कर लेना चाहिए कि अपना प्रोसीजर बिल्कुल सही हो रहा है, उसकी जो इमेज की क्वालिटी है वो अच्छी आ रही है और बहुत जल्दी अपने को एक्सपोजर करना पड़ता है, वहाँ अपने वेट नहीं कर सकते हैं। एंड जो ऑपरेशन थिएटर टेक्निक की रेडियोग्राफी होती है वो लगभग ओटी सेंटर में काम में ली जाती है और वहाँ एक्सपोजर के साथ भी साथ दिया जाता है। नेक्स्ट है, before going to operation theatre radiographer should be check that all equipments have been bought and ready to use. Operation theatre में जाने से पहले रेडियोग्राफर अपने सभी इक्विपमेंट्स चेक करता है कि उसने सभी इक्विपमेंट्स ले लिए हैं और जो सारे इक्विपमेंट्स लिए हैं वो यूज़ करने के लिए रेडी है। यानी कि जैसे अपन ने इमेज ले रहे हैं तो इमेज अपनी खाली होनी चाहिए, एक्सपोज हुई हुई नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार से रेडियोग्राफर सभी इक्विपमेंट्स को चेक करता है और जितने भी इक्विपमेंट्स की आवश्यकता होती है वो सारे इक्विपमेंट्स लेता है। यूज़ इन अपने और ऑपरेशन थिएटर का कहाँ यूज़ में लिया जाता है रेडियोग्राफी का? ऑर्थोपेडिक सर्जरी में, ऑपरेटिव कोलेंजियोग्राफी में या इंटरवेंशनल यूरोलॉजी में। इन सारी कंडीशन में क्या है, अपने रेडियोग्राफी का यूज़ लिया जाता है। पर्सनल प्रिपरेशन, रेडियोग्राफी की पर्सनल प्रिपरेशन क्या रहती है, यानी ओटी सेंटर में अपने डॉक्टर सारी पर्सनल प्रिपरेशन करके आते हैं। अपने को पढ़नी है रेडियोग्राफर की पर्सनल प्रिपरेशन। देखो, radiographer remove their uniform and jewellery and hair is totally covered with a disposal cap. Radiographer जो खुद की ड्रेस होती है उसको टोटली रिमूव कर देगा, कोई भी ज्वेलरी है तो उसको रिमूव कर देगा और हेयर को टोटली डिस्पोजल कैप से कवर करके रखेगा। Theatre shoes are worn and a face mask, और रेडियोग्राफर के द्वारा जो थिएटर शूज़ होते हैं वो पहने जाएंगे और जो फेस मास्क आता है उसको भी पहन के रेडियोग्राफर अंदर जाएगा। In abortion of skin then use waterproof dressing. Skin को अपने सुरक्षित रखने के लिए, बचाने के लिए रेडियोग्राफर को वाटरप्रूफ ड्रेसिंग पहननी पड़ती है। Equipment used in OT, operation theatre में यूज किए जाने वाले equipment. Mobile x-ray unit normal organ, mobile image intensifier ortho case. जो मोबाइल एक्सरे यूनिट होती है वो अपनी नॉर्मल ऑर्गन के लिए यूज़ में ली जाती है और जो मोबाइल इमेज इंटेंसिफायर होता है वो ऑर्थो केस में यूज़ लिया जाता है, जो डायरेक्ट लगातार अपनी रेडियोग्राफी चल रही है उसके लिए अपने इमेज इंटेंसिफायर यूज़ में लेते हैं। Use any machine depend upon the requirement of the radiographic procedure. Radiographic procedure के लिए जिस मशीन की आवश्यकता होती है वो मशीन्स अपने यूज़ में ली जाती है। Use the prevention of infection, the unit selected should be cleaned and dried after each patient. अपने को इन्फेक्शन से बचने के लिए जो अपनी एक्सरे यूनिट होती है उसको एक पेशेंट के ऊपर यूज़ करने के बाद उसको अच्छी तरह धो के और क्लीन करके सुखा के नेक्स्ट पेशेंट पे यूज़ में ली जाती है। Accessory equipments, इसके साथ में अपने को क्या क्या इक्विपमेंट्स की आवश्यकता होती है? Cassette holder, stationary grid, image intensifier, foam pads, ये सारे अपने क्या है मोबाइल एक्सरे यूनिट में रखे जाते हैं और इसके साथ ही अपने को इसकी आवश्यकता पड़ती है। PACS connectivity with modern mobile image inter a PACS DICOM LMK should be established to image capture and retrieval of previous image. अब क्या है, मशीन्स में पैक्स का यूज़ भी किए जाने लगा। ये पैक्स क्या होता है, जो अपने रियल टाइम इमेजिंग होती है वो अपने सेव कर सकते हैं, उसको बाद में देख सकते हैं, या अपने यहाँ बैठे बैठे डॉक्टर के पास भेज के अपने डॉक्टर को दिखा सकते हैं। यानी उस इमेज को अपने कहीं भी भेज के, उस वीडियोग्राफी को कहीं भी भेज के अपने डॉक्टर्स को या दूसरे रेडियोग्राफर को दिखा सकते हैं या दूसरी मॉनिटर स्क्रीन पे देख सकते हैं। उस सिस्टम को क्या बोलते हैं, पैक्स कनेक्टिविटी। रेडिएशन प्रोटेक्शन, अब जो अपने यूज़ कर रहे हैं रेडिएशन, उसमें क्या क्या प्रोटेक्शन यूज़ में लेनी चाहिए। Radiographer should wear TLD, lead protective apron, thyroid shield, ये सारे रेडियोग्राफर के होनी चाहिए। एप्रन होना चाहिए, टीएलडी होना चाहिए, थायराइड शील्ड पहनी हुई होना चाहिए। यानी रेडियोग्राफर को खुद का पूरा प्रोटेक्शन यूज़ में लेना चाहिए। Also provide to other staff it possible. अगर ये सारी शील्डेड चीज़ें या प्रोटेक्शन के लिए जो आवश्यकता होती है वो अगर स्टाफ को प्रोवाइड करवा सकता है तो स्टाफ को प्रोवाइड भी करवानी चाहिए। Staff must be standing as far as possible from the source of radiation. और बाकी स्टाफ को सोर्स का जो रेडिएशन होता है उससे जितनी दूर पॉसिबल हो सकता है उतनी दूर खड़ा रखना चाहिए। Radiation field appropriate collimated and appropriate exposure factor. जो रेडिएशन का फील्ड होता है वहाँ अपने को कॉलीमेटर भी यूज़ करना चाहिए और जो रेडिएशन फैक्टर होता है वो भी कम यूज़ में लेना चाहिए। यानी जो रेडिएशन होती है उसका कम से कम यूज़ में लेना चाहिए ताकि रेडियोग्राफर खुद भी प्रोटेक्ट रह सके, स्टाफ प्रोटेक्ट हो सके और अपनी इमेज भी अच्छी क्वालिटी की आ सके। Radiographer must give the clear instruction to all staff before exposure. Radiographer expose करने से पहले पूरे स्टाफ को क्लियर इंस्ट्रक्शन देता है कि मैं एक्सपोजर करने जा रहा हूँ, तुम सारे दूर चले जाओ या जितनी दूर जा सकते हो या जहाँ उनको खड़ा रहना चाहिए वहाँ पे चले जाओ, एक्सपोज करने के लिए रेडी हूँ। यानी जब एक्सपोज किया जाता है तो उससे पहले आवाज़ लगाई जाती है एक्सपोजर, तो जो स्टाफ होता है वो साइड में हो जाता है।
यहाँ अपने को एक इमेज दिखा रखी है ओरली फिल्म की, यानी जिस फिल्म को डायरेक्ट ओरल कैविटी में लगाया जाता है, ओरल कैविटी के यानी अंदर के साइड लगा के एक्सपोजर किया जाता है। ये एक ऐसी फिल्म होती है जिसके ऊपर इमेज आई और अपने को कंप्यूटर में सीन हो जाती है। अपने जब Dental Radiography करते हैं, कोई सर्जरी वगैरह कर रहे हैं, उस टाइम में इस सिस्टम का यूज़ में लिया जाता है, यानी अंदर ओरली साइड फिल्म लगाएंगे और बाहर से एक्सपोजर करेंगे और इमेज अपने को कंप्यूटर में दिखाई दे जाएगी। इस प्रकार की ये इमेज है। नेक्स्ट इमेज में आपको जो अपना एक टीथ की इमेज दिखाई गई है जिसमें टीथ का छोटा सा बाइट फ्रैक्चर हो गया है, तो वो बाइट फ्रैक्चर हुआ अपने को क्लियरली सीन हो रहा है। Dental Radiography यानी पूरे जो की इमेज दिखाई गई है और आपको एक एक्सरे मशीन भी दिखाई गई है। Dental Radiography के लिए जो एक्सरे मशीन होती है वो भी दिखाई गई है। इन डायग्राम्स को आगे देखें और समझें। Thank you.